Ingenuity. Ingenuity.
जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, Lahore Qalandars के इस पेज से हम आज फिर से लाइव हैं और हमारे साथ मौजूद हैं एक बहुत स्पेशल गेस्ट। लेकिन उससे पहले मेरे साथ हमेशा मेरा साथ देने के लिए मौजूद होते हैं और आज हमारे गेस्ट कौन है ऐसे स्पेशल जो कि अभी रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया से यहाँ आए हैं।
ज़ुहैब अज़हर।
और अगर हम बात करें तो उन्होंने 2010 से अपना करियर क्रिकेट स्टार्ट किया था, बट then Lahore Qalandars ने उनको पिक किया थ्रू PDP 2017 में और तब से वो हमारा पार्ट है और उसके बाद खेल रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया गए हैं, Abu Dhabi T10 league, Abu Dhabi T20 league भी खेल चुके हैं और उसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया में भी खेला है। और उसके अलावा बड़े अवार्ड्स भी, बेस्ट बॉलिंग के, he is the right arm leg spinner और उसके ऑलराउंडर अगर मैं कहूँ तो हैं। और कोई ख़ास बात उनके इंट्रोडक्शन में आप बोलना चाहते हैं? अभी तो बड़ी हमारी बातचीत चल रही थी before starting the show, so what is that exactly Zohaib?
बात की जाए जिनको हम इंट्रोड्यूस कराने वाले हैं, जिस तरह हारिस 3 साल से ऑस्ट्रेलिया में जाकर ट्रेन होते रहे, वहाँ के क्लब्स के साथ उनके कॉन्ट्रैक्ट थे, उसी तरह ही हमारे एक और प्लेयर जो कि PDP का हिस्सा थे, उनको सिलेक्ट किया गया Lahore Qalandars की तरफ से 2017 में PDP में, और उन्होंने 2 साल PDP tournament खेला और उसके बाद उनकी सलाहियतों को देखते हुए, उनके टैलेंट को देखते हुए उन्हें ऑस्ट्रेलिया भेजा गया और स्पेशली उन्होंने ज्वाइन किया इस साल। वहाँ BBL का स्पेशल कैंप था होबार्ट हरिकेन्स की जानिब से, तो वो उस कैंप को ज्वाइन करने के लिए गए और वहाँ पे साथ ही उनका ग्लेनोर्की क्रिकेट क्लब के साथ कॉन्ट्रैक्ट था, उसके मुताबिक उन्होंने वहाँ की सेकंड 11 जो कि फर्स्ट क्लास क्रिकेट है ऑस्ट्रेलिया की, वो भी खेला और 4 विकेट हासिल की।
Camp Australia की
तो हमारे साथ मौजूद हैं one and only Farzan Raja.
Farzan Raja, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं फरजान?
वालेकुम सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र।
सो माशाल्लाह आजकल एक के बाद एक कोई ना कोई लीग, कोई ना कोई, और ऑस्ट्रेलिया के साथ कुछ ज़्यादा ही लंबा आपने पैक्ट कर लिया, कैसा जा रहा है?
अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा ज़बरदस्त रहा टूर और ज़ाहिर सी बात है, पिछले साल गया ऑस्ट्रेलिया, एक वहाँ पे सीखने के लिए बहुत कुछ मिला। इस बारी फिर मुझे मौका मिला उनका BBL का कैंप करने के लिए और साथ जो अच्छी चीज़ थी, जो बेहतर, जो मेरे लिए मैं कहता हूँ कि बेहतरीन चीज़ थी, वो सेकंड 11 में मुझे मौका मिला। अनफॉर्चुनेटली एक मैच खेल सका क्योंकि वापस आना था, लेकिन it was great.
और अब चूंकि आपका नाम आ चुका है PSL में, so how do you feel about it और क्या तैयारी है उसकी?
Honestly I am short of words. मैं जब अनाउंसमेंट हुई तो मैं ऑस्ट्रेलिया में था और हारिस मेरे साथ था, तो एक बड़ा स्पेशल मोमेंट था कि सर राना फवाद खड़े हुए और उन्होंने मेरे लिए अनाउंसमेंट की। तो honestly I was not expecting this kind of Welcome. तो thank you Lahore Qalandars for this amazing opportunity. और ज़ाहिर सी बात है, ऑस्ट्रेलिया में था तो इसी चीज़, अब जैसे जब मेरा नाम आया तो बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट थी और ये था कि अब फिर बंदे का फोकस डबल हो जाता है। जब एक्साइटमेंट तो होती है लेकिन फिर एक्साइटमेंट के साथ एक नर्वसनेस भी आता है थोड़ा सा, I want to be honest, तो आता है। लेकिन ये है कि फिर उस नर्वसनेस की और एक्साइटमेंट के बीच का एक बैलेंस, हाँ
फेज जो होता है, जो ट्रांस है, जो बैलेंस है, वो कैसे मेंटेन करते हैं जब आप जा रहे होते हैं फॉर आपकी बॉलिंग हो रही होती है?
Exactly
So what you have in your mind, क्या सोच रहे होते हैं throughout that phase time?
वो फेस थोड़ा सा, अब I was blessed कि मेरे साथ हारिस था उधर ऑस्ट्रेलिया में, तो जाहिर सी बात है थोड़ा सा वो पहले खेला है, उसे एक्सपीरियंस था, तो वो मुझे कह रहा था, एक बड़ा अच्छा मोमेंट है कि वो अभी अनाउंसमेंट होने वाली थी, हुई नहीं थी, तो I was waiting कि नाम होगा कि नहीं होगा, होगा कि नहीं होगा, लेकिन मुझे I was overwhelmed honestly, तो मुझे हारिस ने काफ़ी वहाँ पे मुझे ना गाइड किया कि
अच्छा, यही आप हारिस के साथ का जिक्र कर रहे हैं, बार बार कर रहे हैं, आपके टीममेट हैं, दोनों ने PDP से स्टार्ट किया और अब साथ साथ सफ़र कर रहे हैं, वहाँ पर भी BBL में भी इकट्ठे थे, अब PSL में भी इंशाल्लाह इकट्ठे होंगे।
वो एक
कुछ केमिस्ट्री कोई ख़ास है, कुछ खास शेयर करना चाहेंगे, या फिर आप वहाँ से उससे पिक करते हैं, उसको देख के कोई खास एनर्जी
हाँ नहीं एग्जैक्टली, मैं इस चीज़ को मेंशन करना चाहूँगा कि मैं 2 साल से Qalandars फैमिली का हिस्सा हूँ एंड जिस तरह के बॉयज़ लड़के हमारे साथ हैं, not only Haris, हमारे साथ माज है, दिलबर हैं, ये सारे जो लड़के हैं, एहसन मिर्ज़ा हैं, ये जितने सारे लड़के हैं, ये बड़े हमारा एक बहुत अच्छा बॉन्ड बन चुका है। तो we are not only cricketers, हम अब सिर्फ क्रिकेटर नहीं हैं। तो मैं इसीलिए हारिस का नाम ले रहा हूँ क्योंकि उस टाइम पे वो बड़ा स्पेशल मोमेंट था, क्योंकि आप ऑस्ट्रेलिया में जाते हैं लीग खेलने तो आप ऑब्वियसली वहाँ पे आप क्रिकेट फोकस होता है और आप अकेले होते हैं, लेकिन जब हारिस ने ज्वाइन किया तो that was good actually. तो वहाँ पे मेरी अनाउंसमेंट जब हुई उसके सामने तो I was excited, तो साथ ही नर्वसनेस आया, उसके बीच का जो बैलेंस वाला फेज था ना, वो फिर हारिस ने थोड़ा समझाया कि यार कैसे कैसे अब करना चाहिए, हाँ इसको ओवरकम कैसे करना, और या it was good.
ओवरकम करना है इसको?
अच्छा, आपका करियर का स्टार्ट देखा जाए तो काफ़ी ट्रेजेडीज रही आपके करियर से रिलेटेड, इंजरी स्टार्ट में रही, लेकिन
या
अंडर 16, अंडर 19 कुछ ना कुछ हो जाता,
अब देखा जाए तो अंडर 16 खेलने जा रहे थे रीजनल लेवल पे तो आपकी शोल्डर इंजरी, फिर आपको अंडर 19 में मौका मिलने वाला था तो आपको motor bike accident.
like Accident.
सो उन ट्रेजेडीज को देखते हुए जहन में जब आपके वो आते हैं स्टार्ट करियर, जब भी आप स्टार्ट करते हो वो चीज़ें जहन में तो रहती हैं, लेकिन वो कितना मोटिवेशनल आपके लिए सीन था कि उसके बाद ओवरकम करना और इधर तक पहुंचना, PSL का हिस्सा बनना, वहाँ पे BBL camp को ज्वाइन करना, वहाँ पे होबार्ट हरिकेन्स के बेहतरीन प्लेयर्स के साथ कैंप करना, उन्हें बॉलिंग करवाना, उनके साथ खेलना, ये सारी चीज़ें क्या ये जस्ट लाइक अ ड्रीम या रियलिटी फील होती है?
सबसे पहले तो मैं आपने जो स्टार्ट है मेंशन किया कि जब बंदे का स्टार्ट, let suppose उसका स्टार्ट अच्छा, हर किसी का स्टार्ट अच्छा नहीं भी होता, बहुत आपको एफर्ट्स देखनी पड़ती हैं, बड़ी मुश्किलात देखनी पड़ती हैं, लेकिन उस मौके पे जो आपको चीज़ मोटिवेशन देती है ना, वो फर्स्ट ऑफ ऑल तो जो आप let suppose मैं अब घर गया हूँ तो आपके पेरेंट्स हैं, तो I have been so blessed, कि मेरे जो अबू हैं, फादर हैं, वो उन्होंने मुझे कभी जो है ना वो गिरने नहीं दिया, जो अच्छी बात है।
बिल्कुल,
और वो बड़े स्पोर्ट्स लविंग पर्सन है, तो उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया। और वो अल्लामा इकबाल के बहुत, उनको बहुत पढ़ते हैं, और तो वो मुझे अक्सर ही बेशतर ही, अभी भी मैं जब घर जाता हूँ तो वो मुझे जो है उनके जो है ना शेर जो है वो कोट करते रहते हैं। तो एक मैं उनका एक शेर कोट करना चाहूँगा जो वो कि मुझे बार बार कहते थे कि तू शाही है बसेरा कर पहाड़ों की चट्टानों पर, नहीं तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी की गुंबद पर। तो वो मुझे हर वक्त कहते रहते थे कि अपना जो आपने एम रखना है वो बड़ा रखना है, तो कोई बात नहीं आप हारते हो, हारने से बंदा सीखता है, बंदे को मोटिवेशनल ये बातें जो ना ये तो मोटिवेट करती हैं।
क्या बात।
तो I was blessed कि मेरे पास ये चीज़ें थीं। एंड आफ्टर that journey चलती है और फिर आगे ज़ाहिर सी बात है आप एफर्ट करते रहते हैं, रुकते नहीं हैं, तो आपको रिजल्ट्स मिलते हैं।
और आपका स्ट्रगलिंग फेज चलता चलता 2010 से 2017 तक आता है। फिर 2017 में एक ऐसी अपॉर्चुनिटी मिलती है जो कि Lahore Qalandars हाथ पकड़ता है आपका उस ट्रायल में, और आप उस टीम का चैंपियन टीम का हिस्सा बनते हैं। सरगोधा की तरफ से आप खेले और आप चैंपियन बने। फिर आप नेक्स्ट सीजन खेलते हैं तो फिर आप चैंपियन टीम का हिस्सा होते हैं और आप बेस्ट बॉलर आपको उसका अवार्ड मिलता है। उसके बाद आपका सिलसिला शुरू होते ही आप सीधे ऑस्ट्रेलिया जाते हैं। ऑस्ट्रेलिया में जाके आपको पहले सीजन में ग्लेनोर्की क्लब की तरफ से बेस्ट बॉलिंग एवरेज का अवार्ड भी मिला और आपकी एवरेज सुन के काफ़ी खुशी होगी लोगों को, 18.38, 26 विकेट्स आपने ली और इस साल आपने एक मैच खेला और एक मैच में 4 विकेट्स ली।
4 विकेट्स ले ली।
तो ये सारी अचीवमेंट्स जो चलती जा रही हैं, इसमें क्या चीज़ें आपने इम्प्रूव की अपनी, जो आपका पहला फेज़ था क्रिकेट का और अब ये आपका सेकंड फेज़ है, PSL तक पहुंचने तक आपकी क्या क्या मोटिवेशन थी, क्या क्या स्ट्रगल थी, वो ज़रा बताइए।
सो भाई सबसे पहले तो मेंशन करूंगा कि प्लेयर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम PDP जो था, आपको एट टाइम्स जब आप खेलते रहते हैं तो आप सीखते रहते हैं, जहाँ पे आपको स्टॉप लगता है तो आप फिर सीखने का अमल जो है वो थोड़ा कम हो जाता है। लेकिन जो बेस्ट चीज़ थी कि PDP ने मुझे रुकने नहीं दिया। मुझे अभी तक याद है वो मैंने एक बॉल किया तो आकिब भाई ने वो बॉल, और आकिब भाई वो standing in the far net, यानी कि वो स्पिनर्स को अभी वॉच नहीं कर रहे थे, लेकिन जब अच्छी चीज़ें आपकी, when good things are coming your way, तो ऐसे ही होता है कि आकिब भाई ने वहाँ से देखा मेरा बॉल कि ये लड़का कौन है।
बिल्कुल।
तो वो एक बॉल नहीं मुझे भूलता कि मैंने वो बॉल किया था, तो उस बॉल ने बेसिकली लाइफ चेंज की। फिर उसके बाद आपका ये सफ़र शुरू होता है कि आप PDP में मैं बेस्ट बॉलर हुआ, अल्लाह का शुक्र है, काफ़ी अच्छा ये सफ़र रहा। फिर मैं ऑस्ट्रेलिया गया, जो कि मेरी वैसे ड्रीम थी कि मैं ऑस्ट्रेलिया जाऊं, क्योंकि मैं पहले कैंप में था इनके साथ, आफ्टर मैं जब सरगोधा का चैम्पियन बना तो मेरी ड्रीम थी कि ऑस्ट्रेलिया जाए, मैं नहीं गया उस साल, तो बड़ा मैं डिसहार्ट था कि यार, लेकिन फिर आप देखें कि थिंग्स हैपन फॉर गुड, यानी कि जो भी होता है वो अच्छे के लिए होता है।
बिल्कुल,
मैं नहीं गया, फिर अगले साल मैं बेस्ट बॉलर हुआ, फिर गया, वहाँ पे भी अच्छी परफॉर्मेंस हुई। तो सीखने का अमल, हाँ
हालांकि ऑस्ट्रेलिया से पहले अबू धाबी आपको चैंपियन टीम, आप वहाँ भी चैंपियन टीम का हिस्सा थे माशाल्लाह। 3 मुसलसल जो चैंपियनशिप जीती आपकी टीम, तीनों टीम्स, अब तीनों टीम्स का हिस्सा थे। तो अब है PSL 5, Lahore Qalandars के फैंस को जीत बड़ी ज़रूरी चाहिए, तो
और वो भी हो अपने होम ग्राउंड में, अपने मुल्क में, जहां सारा क्राउड भी अपना हो, तो
बड़ी जिम्मेदारी कंधों पे आ गई है। तो फरजान राजा क्या रोल प्ले करें?
क्या रोल प्ले करेंगे उसको हम एक्चुअली पहले एक दफा देख क्यों ना ले, क्या कहते हैं जुहेब?
हाँ, एक रीकैप।
यहाँ पर हम है ना सारे का सारा कह रहे हैं, अब PDP का जिक्र कर रहे हैं, इनके अबू धाबी के जिक्र कर रहे हैं, सो उसको एक रिकैप देते हैं, एक रिव्यू देखते हैं, फिर आगे बात करते हैं।
फैजान आपके सामने, ये उनका डिसमिसल अली।
जी, फुल बॉल था, इसको टोटली क्रॉस खेलना चाह रहे थे जिस
और इस बार जोरदार अंदाज में खेला है, लेकिन फील्डर वहां पर मौजूद एंड टेकन।
से बॉलिंग करते हुए तमाशाइयों की अच्छी तादाद फाइनल से महजूज होती हुई। इस बार कदमों का इस्तेमाल किया और विकेटों के पीछे विकेट कीपर ने इस गलती को एडमिट किया बैट्समैन की और पलक झपकते में बेस को जुदा कर दिया स्टंप्स के ऊपर से।
फैजान आपके सामने, ये उनका डिसमिसल अली।
जी, फुल बॉल था, इसको टोटली क्रॉस खेलना चाह रहे थे जिस
और इस बार जोरदार अंदाज में खेला है, लेकिन फील्डर वहां पर मौजूद एंड टेकन।
से बॉलिंग करते हुए तमाशाइयों की अच्छी तादाद फाइनल से महजूज होती हुई। इस बार कदमों का इस्तेमाल किया और विकेटों के पीछे विकेट कीपर ने इस गलती को एडमिट किया बैट्समैन की और पलक झपकते में बेस को जुदा कर दिया स्टंप्स के ऊपर से।
Yeah, that's right.
जी welcome back. और फरजान राजा की आपने परफॉर्मेंस देखी, वीडियो आपने देखी, उसमें सारी परफॉर्मेंसेस जो कि PDP tournament से लेकर अबू धाबी T20 तक की थी वो सारी आपने देखी। अब बात करते हैं
अब बात करते हैं उससे आगे जो PSL जिसके लिए पूरा पाकिस्तान इतना ज़्यादा एक्साइटेड है, क्या बात करेंगे अपने स्क्वाड के बारे में, अपनी परफॉर्मेंस के बारे में और अपने अपने देसी जितना अब माहौल आने वाला है लाहौर का, हमारे 8 मैचेस यहाँ पर हैं, इसके अलावा पाकिस्तानी क्राउड, क्या फीलिंग है?
फीलिंग बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है कि मैं जो पहला PSL Pakistan में हो रहा है उसका पार्ट हूँ। ऑब्वियसली एक्साइटमेंट तो डबल हो गई है कि लाहौर में मैं अपने होम ग्राउंड में खेलूँगा। अब वैसे तो हम कज़ाफ़ी में पहले खेल चुके हैं प्लेयर्स डेवलपमेंट प्रोग्राम, तो इतना वो नहीं है, लेकिन हाँ, लेकिन होम ग्राउंड का मज़ा आएगा, क्राउड आएगा, तो ज़ाहिर सी बात है एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा है, डबल।
होम ग्राउंड का मजा लेंगे आप। सो यहाँ से फिर कितनी सपोर्ट जा रही है फरजान राजा के जो दोस्त हैं, रिलेटिव्स हैं, फैमिली, वो सारे जब फरजान खेलेंगे पहला मैच PSL का, तो क्या एक्सपेक्टेशन है, क्या नजर आने वाला है आपको स्टेडियम में?
मुझे ये बड़ी फ़नी बात है कि मुझे जितने कॉन्ग्रेचुलेशंस के मैसेजेस आए हैं उनके साथ ये भी आए हैं कि यार हमें टिकट देनी है, हमने
<laughs> उनको उनके लिए क्या आपने प्लान रखा हुआ है,
उनके लिए प्लान यही रखा हुआ कि
बता दें जो असल बात है, कितनी टिकट मिलती है प्लेयर को।
अब ये लोगों को वैसे नहीं पता, ये बात लोगों को नहीं पता, लोग समझते हैं कि मैं खेल रहा हूँ तो एक मेरे पास पूरा का पूरा इनक्लोजर, मेरा इनक्लोजर ही मेरा होगा, तो ऐसा नहीं होता।
है ना, पूरा स्टेडियम पूरा का वो मेरा है। हाँ एग्जैक्टली।
लेकिन हाँ, एट टाइम्स आपके पास
राजाज एंक्लोजर है वहां पे कज़ाफी स्टेडियम में, राजाज एंक्लोजर, तो उसको तो आप ओन कर सकते हैं।
ओह क्या बात है आपकी।
फरजान राजा
वो तो रमीज़ भाई का है ना, तो मेरा
<laughs> समझे, सारे राजों के तमाम राजा।
हाँ नहीं, लेकिन हाँ ये है कि मुझे बस ये थोड़ा सा होता है कि यार हाँ, किसी ना किसी तरह मैनेज करना है, <laughs> पता नहीं कैसे मैनेज करना है, लेकिन ये है कि वाकई में बहुत ज़्यादा एक्साइटेड, क्राउड हमसे ज़्यादा एक्साइटेड है कि पूरा PSL जो है वो इस बारी पाकिस्तान में हो रहा है।
और 8 मैचेस Lahore Qalandars के लाहौर में हो रहे हैं।
ये सबसे अच्छी बात है कि लाहौर जो है ना वो अपनी क्राउड को देख सकेगा।
और लाइव सामने साथ बैठ के देख सकेगा और ये एक अलग ही
साथ बैठ के।
अच्छा, देखने की बात हो रही है, मैं फरजान राजा से पूछूंगा, कभी स्टेडियम में क्राउड में जाके मैच देखा है? मतलब वो उस फील को लिया, उस क्राउड की फील क्या होती है, और इस तरह का कभी एक्सपीरियंस हुआ है?
ऑनेस्टली मैंने सिर्फ एक ही दफ़ा लिया और वो मैंने अभी रिसेंट लिया है। पहले मैंने पाकिस्तान में तो कोई मैच नहीं देखा, लेकिन मैंने अभी रिसेंट, अब दोबारा जिक्र होगा हारिस का, <laughs> तो हारिस का मैच मैंने देखा बैठ के, वो भी MCG में, तो बहुत वहाँ पे इतनी ज़्यादा क्राउड थी तो आपको तो आवाज़ ही नहीं आती। मैं तो बड़ा हैरान था कि मैंने कहा यार इतने को हमने जैम पैक्ट में नहीं खेला, हम अबू धाबी खेले हैं, क्राउड था बहुत था, लेकिन पूरा स्टेडियम फुल नहीं था।
फुल होता है और उस जोश, उस वलवले के अंदर बैठ के सिर्फ देखने और एंजॉय करने में इतना मजा आता है। खेलते वक्त क्या फीलिंग होती है?
नहीं खेलते वक्त है सच मैंने
कुछ सुनाई नहीं देता, एक वो सिलेक्टिव डेफनेस होती है, you just focusing on your play, is that like that?
हम यानी कि ये डिस्कशन हमारी उधर भी चलती है HighPerformanceCenter में कि सारे लड़के कहते हैं यार बड़ा क्राउड होगा, ये होगा, वो होगा, लेकिन साथ ही कोचेस पैनल है, Qalandars फैमिली के जितने कोचेस वगैरह हैं वो बहुत ज़्यादा हमारे साथ फ्रेंडली हैं, तो वो सारी बात गाइड करते हैं, आकिब भाई गाइड करते हैं कि यार Qalandars have always been bold and fearless. तो प्रेशर और नर्वसनेस जो है ना वो फिर जब आपके एग्रेसिवनेस आ जाता है और फिर जब आपका मैच लाहौर में हो तो आपको पता है यार हमारा क्राउड देख रहा है, तो वो एक फीलिंग अंदर से वो जो होता है ना वो ही और होता है बंदे का।
अच्छा फरजान, आप जब वापस बहुत जल्दी आ गए इस दफ़ा, पीछे लास्ट ईयर गए थे तो आप सीज़न प्रॉपर खेल के आए थे वहाँ पे, तो वापस आने की क्या रीज़न थी वो ज़रा फैंस को वो भी बताइए।
वापस मैं इसीलिए आया कि HighPerformanceCenter जो था ना, अब मैं बड़ा मिस कर रहा था HighPerformanceCenter को ऑनेस्टली, क्योंकि मैंने बैटल ऑफ कलंदर पूरा देखा वहाँ पे, और क्योंकि जब बैटल ऑफ कलंदर था तो मेरा ऑस्ट्रेलिया का टिकट थी, जैसे वो शुरू हुआ मैं चला गया और मैंने पूरा फिर वहाँ बैठ के देखा बैटल ऑफ कलंदर। तो मैं फ़ोन करता था पीछे आकिब भाई को भी, मैंने कहा यार कि this is not fair, मैं खेलना चाहता था बैटल ऑफ कलंदर। लेकिन हाँ मैं आया वापस इसलिए हूँ कि कैंप लगा हुआ है, उसको ज्वाइन करें, प्री सीजन कैंप है। और ऑनेस्ट अगर मैं अपना दूँ ओपिनियन तो बहुत रेयर मैंने ऐसी जगह देखी है इवन इन ऑस्ट्रेलिया कि वहाँ पे आपको 110% यानी कि चीज़ें अवेलेबल हो, या हाँ जैसे कि आप फैसिलिटीज़ हों, जैसे आप देखें HighPerformanceCenter में बॉलिंग मशीन्स हैं, और जो सबसे अच्छी बात है कि हर बॉलिंग मशीन के लिए दो कोचेज़ हैं, आपके ऊपर बहुत ज़्यादा नज़रें हैं, आपको गाइडेंस करने के लिए बहुत ज़्यादा लोग हैं।
फैसिलिटीज़ हो सारी।
तो इससे अच्छी और बंदे को क्या चाहिए? एक आपको जगह मिल रही है, अपॉर्चुनिटी मिल रही है, तो आपने काम करना। बस मैं ये शुक्र अदा करता हूँ, मैंने तो खुद आपके भाई को ऑनेस्टली फ़ोन किया कि अब मेरा सीज़न जो है ना यहाँ पे अभी है, लेकिन मेरा अगले जो मैच है उसमें थोड़ा टाइम है, लाइक 2 वीक्स हैं। प्रैक्टिस मैं यहाँ भी कर रहा हूँ, लेकिन लगा हुआ है प्री सीजन कैंप, तो I think so कि मुझे ये ज्वाइन करना चाहिए, तो उन्होंने मुझे इजाज़त दे दी।
लेकिन आपकी तरफ से जो ऑफ the record हमारी बात हो रही थी, आपने कहा कि जो फैसिलिटीज़ आपको मैक्सिमम वहाँ पे चाहिए थी वो आपको पाकिस्तान में HighPerformanceCenter में आके वो मिली हैं, तो ये बड़ी खुशाइंद बात है टैलेंट के लिए, पाकिस्तानी क्रिकेटर्स के लिए। तो आप कैसा देखते हैं HPC को, जब आप स्ट्रगल कर रहे थे 2010 से लेके अभी तक आपकी क्रिकेट की एक स्ट्रगल चल रही है, तो ऐसी फैसिलिटीज़ आपको पहले कहीं पे मिली पाकिस्तान में?
देखिए, छोटी छोटी बातें हैं वो मैटर करती हैं क्रिकेटर के लिए। अगर आपको माहौल दिया जाए जिसमें आप अपना बेस्ट दे सकें या अपने बेस्ट के लिए तैयार हो सकें, तो उससे बेस्ट मुझे नहीं लगता कोई चीज़ है। HighPerformanceCenter में बेसिकली जो सबसे डिफरेंट चीज़ है, मैं तो पूरे पाकिस्तान में खेला है, मुझे नहीं लगता कि HighPerformanceCenter जैसा कोई सेंटर और है। अब अगर हो तो I am really sorry, मुझे पता नहीं है, लेकिन ऐसा सेंटर तो कोई नहीं है जिसमें।
तो बड़ी अच्छी, बड़ी अमेजिंग बात है जो क्योंकि लोग पूछ रहे होते हैं, so there we have the players जो कि इंटरनेशनल लेवल और उसके साथ आते हैं एक्सपोजर के साथ, एंड then आके कोई फेवर करे। अच्छा, यहाँ एक बहुत मज़े का कमेंट आया, मैं ज़रूर उसको मेंशन करना चाहती हूँ। जुबैर भाई कहते हैं कि ये क्रिकेटर तो कम एक्टर ज़्यादा लगते हैं, और अगर यहीं से हम थोड़ी सी बात को अपनी डिस्कशन को क्रिकेट से डिट्रैक्ट कर दें तो एक्टर ना सही लेकिन और बहुत सारे हिडन टैलेंट्स हैं आप में। कुछ तो अभी मुजाहिरा शो से पहले हो रहा था।
इम्प्रेस कर दिया आपने।
हाँ, तो अभी हम शो के दौरान चूंकि हमारे व्यूअर्स को देखने में ही कुछ लग रहा है तो हम उनको सुनाना भी चाहते हैं। बड़ा अच्छा गाना गाते हैं आप, हमने सुना है।
और ये जो आपको कमेंट आया ना, ये एक्टर से रिलेटेड, आपकी कम्युनिकेशन पावर ऐसी है कि मुझे लग रहा है कि जूनियर राजा आ चुके हैं मैदान में और आगे रमीज भाई आप ही का इंतजार कर रहे हैं। जैसे जैसे क्रिकेट में एक्सपीरियंस बढ़ेगा और फिर बाद में आपकी ये जो कम्युनिकेशन है ये बड़ी यूज होने वाली है आगे क्रिकेट फील्ड में।
अच्छा, मुझे वैसे बहुत लोग जो है ना ये कहते हैं कि एक्टिंग है, ये है, वो है, लेकिन ऑनेस्टली ऐसा नहीं है। मैं एक ऐसे माहौल में, एक ऐसे एटमॉस्फेयर से आया हूँ कि जहाँ पे आप एज सच इतना शाइनेस नहीं है कि मैं गवर्नमेंट कॉलेज से पढ़ा हूँ, तो वहाँ पे काफ़ी ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ हैं कि आप ना, आपकी ये शाइनेस ख़त्म हो जाती है। तो मुझे ऐसा फील होता है कि मुझे मेरे इवन के हमारे जो कंपेनियंस हैं सारे कलंदर के, वो भी कहते हैं कि ये सही बोल देता है। ऐसा नहीं है, मुझे फिर इससे मुझे शर्म आती है कि यार नहीं, मैं ऐसा इतनी भी बात नहीं है।
नहीं, इसमें कहाँ, ये तो अच्छी बात है कि आप
चलें अब हमें सुना दें क्योंकि डिमांड आ चुकी है, आवाम भी आपको सुनना चाह रही है।
अब उसके बाद से डिमांड शुरू हो गई और बहुत सारे लोग आप इंडियन फिल्म के हीरो बना दिया आपको।
ये अच्छा,
किसने बताया ये कौन है जी? ये है व्हाट, अब्दुल वाहिद। इन्होंने आपको हीरो, वाह वाह वाह, अभी तो आप एक्टर बने थे, अब आप हीरो ही बन गए हैं।
अब्दुल वाहिद ने इंडियन हीरो बना दिया,
और उसके बाद बहुत सारे लोग आपको हाई कह रहे हैं, खास कह रहे हैं नाम लेके भी करना है तो हमारी तरफ से, इनकी तरफ से सबको, राना मुबशर भी कह रहे हैं आपको हाई। लेकिन अब आपके लिए फरमाइशें आनी शुरू हो गई हैं, भाई हीरो भी बन गए, एक्टर भी बन गए, अब जरा सिंगर भी बन के दिखाएं।
समी ने भी तारीफ कर दी।
और है ना,
सुना दें कुछ जो दिल चाहता है, जितने आप खुश हैं सुना दीजिए।
जाने से पहले, क्योंकि हमारे जाने का टाइम हो रहा है, लेकिन लोगों को चाहिए आपको आपके हर
ये थोड़ा सा
और लोगों के कमेंट्स में अगर ऑन डिमांड वंस मोर भी आया तो फिर कोई
टैलेंट देके जाना है। हाँ, वंस मोर में अगर कोई फरमाइश भी आगे गाने की तो वो भी हम सुनेंगे लेकिन
राजा से हम सुनेंगे, क्योंकि क्रिकेट की बातें तो बड़ी चल रही हैं यहाँ पे, सुरों की बातें
मैं ऑनेस्टली नर्वस हो गया हूँ थोड़ा सा, लेकिन
नहीं नहीं नहीं, आपने नहीं होना।
अब ये तो अब आपको सिंगर्स वाला एटीट्यूड दिखा रहे हैं ना कि थोड़ा सा है ना, थोड़ा सा
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। मैं
मेरा गला खराब है, मुझे पानी पिला दे।
गला खराब है, आवाज है, कोई बात नहीं, गले खराब में ज्यादा अच्छी आवाज आती है। तो we present you Farzan Raja का एक नया एंगल, प्लीज।
तो सॉन्ग सुनाना है।
जी जी,
जी बिल्कुल।
चलें सुनाता हूँ। याद करोगे रातों में तुम हर वो दिन जब साथ में थे हम, तुमको जब कोई और मिला था, ये दिल तब ही टूट गया था। जानोगे जब दिल टूटेगा क्या होता है मर जाना, शामा पैया तेरे बिना तू घर आ ढोलना।
वंडरफुल। अच्छा, आपको उस्ताद जी का भी लक़ब मिल गया, आप जानते हैं इस बात को।
क्या बात। तैयब ताहिर, काफ़ी क्रिकेटर्स PDP से जुड़े हुए क्रिकेटर्स वो आपको देख रहे हैं। उस एहसन मिर्ज़ा आपको देख रहे थे, उन्होंने कहा बड़े ऑनेस्ट हैं। <laughs> आप तो उनके रूममेट भी रहे हैं।
कलंदर सॉन्ग की फरमाइश आ रही है, बड़े सॉन्ग गाने लग गए हैं ना,
और कॉन्सर्ट एक बॉय ने कहा था, मैं उनका नाम पढ़ देता हूँ, सलमान अहमद कहते हैं कॉन्सर्ट वाला सॉन्ग सुना दो। आप इन्हें जानते हैं सलमान को, या आपने कहीं गाया हुआ है कॉन्सर्ट में?
कोई कॉन्सर्ट किया?
सलमान अहमद है जी।
जी, तो सुना दें, उनकी फरमाइश पूरी कर दें।
<laughs>
हिडन टैलेंट मिल गया हमें, हिडन टैलेंट।
थोड़ा सा मैं ये कंफ्यूज हो रहा हूँ कि
सब तारीफ कर रहे हैं। असद गुज्जर कहते हैं वेरी नाइस।
कोई नहीं, कोई नहीं, या फिर अगर आप कोई और अपने उन पे सुनाना चाहते तो वो सुना दीजिए, हम हर गाना एंजॉय करें,
नहीं वो बात नहीं।
आपकी तारीफ आ रही है और सारे आपको सुनना चाह रहे हैं। आप कोई फरमाइशी प्रोग्राम बना देते हैं, अगर आप कुछ सुनना चाह रहे हैं तो वो गाइड कर सकते हैं। आप किसी फैन की अगर फरमाइश पूरी करना चाहें तो वो भी पूरी हो सकती है।
है ना?
मोहम्मद इरफान कहते हैं जबरदस्त ब्रदर,
चले सुनाता हूँ।
सुना दें, सुना दें आज।
ऐसा क्यों कर हुआ जानू ना मैं जानू ना, दिल संभल जा जरा, फिर मोहब्बत करने चला है तू, दिल यहीं रुक जा जरा, फिर मोहब्बत करने चला है तू।
वाह
जिस राह पे है घर तेरा, सर वहां से हूँ मैं गुजरा, शायद यही दिल में रहा, तू मुझको मिल जाए, क्या पता क्या है ये सिलसिला, जानू ना मैं जानू ना,
क्या बात,
दिल यहीं रुक जा जरा, फिर मोहब्बत करने चला है तू।
वाह वाह।
क्या बात है, लेकिन यहाँ रुकने को दिल नहीं कर रहा हमारा। बहुत सारी लाइन आ रही है, मुझे नहीं पता हमारे पास ऐसा कितना टाइम लिमिट है और हम कितने गाने सुन सकते हैं और सुनते ही चले जा सकते हैं।
अब ये डिपेंड करता है इस अवाम पे डिपेंड करता है बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा।
अवाम ने तो झूमना ही शुरू कर दिया है और लेकिन हम क्या करें, हम वही मैं कह रही हूँ कि अभी मैं नहीं जानती है ना लोग।
राज, अच्छा थोड़ी सी क्रिकेट में बात करके फिर वापस हम गाने पे जाते हैं। लोगों से अगर आपकी डिमांड ज़्यादा आई तो हम आपसे एक और गाना ज़रूर सुनेंगे, क्योंकि अवामी पर प्रोग्राम है और लाइव सेशन अवाम के लिए हो रहा है।
ये
अच्छा ये बताइए, स्क्वाड में किस प्लेयर को लेकर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड है, उसके साथ, उस प्लेयर के साथ खेलने का मौका मिलेगा और आप ड्रेसिंग रूम शेयर करेंगे?
मैंने Chris Lynn को देखा है ऑस्ट्रेलिया में, and I am so excited to meet him on a very serious note.
अरे वाह,
वो काफ़ी, आपने देखा है, काफ़ी अच्छे और एग्रेसिव हिटर हैं, तो ऑनेस्टली उनको बॉलिंग करने में मज़ा आएगा नेट में, तो मैं उनको मिलने के लिए बहुत एक्साइटेड।
आप कितने खुश नसीब हैं कि सिर्फ नेट में करने का मौका मिलता है।
<laughs> ना it's good. मैं सुहेल भाई से ये बात कर रहा था मैं कि हमें शुक्र है कि लिन जो है वो हमारी टीम में, क्योंकि मैंने उनकी हिटिंग देखी है वहाँ पे, एक्सेप्शनल।
पावर हिटिंग
बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें, जो हमारे बॉलर्स हैं उनके बारे में क्या कहेंगे, कैसा कॉम्बिनेशन है? फास्ट बॉलिंग, स्पिन बॉलिंग की तरफ अगर देखें तो इसको कैसे एलेबोरेट करेंगे?
देखें, फास्ट अगर मैं बात करूँ तो मुझे तो यही लगता है कि फास्ट बॉलर्स जो एग्रेसिव होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, और फास्ट बॉलर्स बेसिकली होते ही एग्रेसिव हैं, जैसे कि पहले थे, जैसे आकिब भाई थे, वसीम भाई थे, वकार भाई थे, ये एक शोएब अख्तर थे, ये एक कॉम्बिनेशन था जो बहुत एग्रेसिव था। तो अब अगर मैं यानी कि मैं देखता हूँ तो वैसे मैं बात कह रहा हूँ कि मुझे जो एग्रेसिवनेस शाहीन अफरीदी में और जो हारिस में है, हारिस में एग्रेसिवनेस है, वो बड़ा अच्छा लगता है, और वो एक पॉजिटिव, आपने देखा पॉजिटिव एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है, तो वो बड़ा अच्छा लगता है।
हारिस में।
बिल्कुल ऐसे ही है।
साद मिर्ज़ा आपसे पूछ रहे हैं कि आपका एक्सपीरियंस कैथीड्रल क्रिकेट का।
ये बड़ा अच्छा इन्होंने सवाल किया। ये मेरा बेसिकली मेरी जो क्रिकेट शुरू हुई वो हुई मेरी कैथीड्रल स्कूल से, और वहाँ पे मेरे सर होते थे, सर सुहेल, अभी भी हैं, एंड वो मुझसे बात करते हैं अभी भी।
क्या बात।
वो मेरे पहले क्रिकेट के जो थे वो उन्होंने गाइड किया था, कोच थे, तो मेरा बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस है। और हम वहाँ भी मेरे ख्याल सेमीफाइनल या फाइनल हारे थे, तो it was a good experience.
अच्छा जी, वापस थोड़ा सा माहौल चेंज करते हैं। राजा, ये सिर्फ और सिर्फ आपकी जो डिमांड आ रही है ना सॉन्ग्स की, वो अवामी है, हमारी खुद की ख्वाहिश, हम तो सुनते रहते हैं, ऑफ the camera भी हम राजा को सुनते रहते हैं, काफ़ी शरारती हैं।
काफ़ी अच्छा बोलते हैं, काफ़ी अच्छे सिंगर भी हैं। एक्टिंग की है कभी राजा? कभी मौका मिला कॉलेज में, स्कूल में कभी? वैसे
ये आपको एहसन मिर्ज़ा बता सकता है अगर आप उससे सवाल करें तो कि एक्टिंग की है कि नहीं। लेकिन on a serious note, government college में मिला था एक दफ़ा मौका ड्रामेटिक्स क्लब ज्वाइन करने का, तो लेकिन क्योंकि फिर बेसिकली मैं गवर्नमेंट कॉलेज जा नहीं पाता था।
उसका कोई डायलॉग ऐसा है कि राजा अब जाते जाते कोई एक डायलॉग सुना दे, और फाइनली एंडिंग जो होगी वो हमने कंक्लूड किया है कमेंट्स देखकर कि आप एंड करेंगे गाने पे, और गाना भी जाने वाली एक नौइयत का होना चाहिए, जब जा रहे हो शो से तो उस तरह का होना चाहिए।
गाने पर।
कोई डायलॉग याद है?
डायलॉग एज सच
गाने इस पे एंड करते हैं,
चले गाने पे एंड करते हैं, इंशाल्लाह आप लोगों से फिर मुलाकात होगी। और बड़ा सुरीला रहा आज का हमारा शो, PSL भी बड़ा सुरीला रहने वाला है, बड़ा कॉन्फिडेंट, थोड़ा हीरो स्टाइल भी रहेगा जो कि हमारी आवाम देख रही है और उसको समझ रही है यकीनन, है ना।
और हमारा सुरीला PSL भी रहेगा क्योंकि राजा हमारे साथ।
चैंपियनशिप की तरफ तो इंशाल्लाह हम जाएंगे, लेकिन बड़े हम स्विफ्ट वे जाने वाले हैं। लेकिन यहाँ से आज के शो से हम जा रहे हैं, और हम कौन से गाने से जा रहे हैं? हम कुछ Qalandars के लिए कह के जा रहे हैं, फैंस के लिए जा रहे हैं, या बस शो से जाते हैं?
मेरे ख्याल से शो से जाते जाते ही उसी नौइयत का गाना होना चाहिए, उसी पे हम हमारी तरफ से
ये डिसीजन हम छोड़ते हैं Farzan Raja पर।
फरजान कंक्लूड करेंगे आज के शो को गाने के साथ, और देखते हैं जाते जाते कौन सा गाना गाएंगे।
मैं वाकई थोड़ा सा हो रहा हूँ कि ये सिंगिंग शो हो गया।
कोई नहीं, इसमें देखिए आपका टैलेंट यहाँ पर ये है हमारे स्टूडियोज के अंदर, और जब आप क्रिकेट ग्राउंड में जाते हैं तो सबको पता है कि वो क्या है।
<laughs> नहीं, हर तरह का टैलेंट। आप मियाँ अरसलान की तरफ से गाने को सजेस्ट कर दिया गया है।
अच्छा चलता हूँ, क्या उन्होंने
अच्छा हम जा रहे हैं, अच्छा चलते हैं, दुआओं में याद रखना।
गाना ही सजेस्ट कर दिया।
चलें जी,
अच्छा चलता हूँ दुआओं में याद रखना, मेरे जिक्र का जुबां पे स्वाद रखना, दिल के संदूकों में मेरे अच्छे काम रखना, चिट्ठी तारों में भी मेरा तू सलाम रखना, अंधेरा तेरा मैंने ले लिया, मेरा उजला सितारा तेरे नाम किया, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ, चन्ना मेरे आ मेरे आ बेलिया ओ पिया।
क्या
वंडरफुल।
Thank you जी। अब आपसे मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लाइव शो में, हमारे साथ होंगे PDP star, talent उनका तलाश करेंगे और आपके सामने पेश करेंगे, और मिलेंगे अब आपको नेक्स्ट लाइव शो में। खुदा हाफिज़।
DamaDamMast Qalandar, DamaDamMast Qalandar, दमादम मस्त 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 मस्त। Qalandar.